हेलो दोस्तों, तो आज हम बनाने जा रहे हैं bread omlet sandvich. तो आप इसे पाँच से छः मिनट में बनाकर रेडी कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी चटपटा बनता है ये bread omlet sandvich. तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ एक बाउल लिया है, तो बाउल में हम अंडे को फोड़ करके इसमें डाल देते हैं। तो मैंने यहाँ दो से तीन अंडे लिए हैं। आपको जितना नाश्ता बनाना है आप उतना अंडा ले लीजिएगा। और अंडे को हमें इस तरीके से फेंट लेना है। तो अच्छे से इसे विस्पर की सहायता से अच्छे से फेंट लीजिएगा। तो अंडे को अच्छे से फेंट लेने के बाद अब इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। तो एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ हम प्याज डाल देंगे। तो बारीक कटा हुआ इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च। तो हरी मिर्च आप अपनी तीखेपन के हिसाब से ऐड कर सकती हैं। बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ता ऐड कर देंगे। नमक आधा छोटा चम्मच इसमें ऐड करेंगे, तो स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। एक छोटा चम्मच इसमें हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स। अगर आप ये नाश्ता बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च की क्वांटिटी को कम कर सकते हैं या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो बस इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से अंडे के साथ फेंट लेना है फिर से। तो अच्छे से फेंट लीजिएगा ताकि सारी चीज़ें अंडे में अच्छे से मिक्स हो जाए। और देखिए अंडे का एक बैटर हमारा बनकर रेडी हो गया है। तो अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने। तो अंडे का बैटर हमारा रेडी हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे कि एक ब्रेड का स्लाइस लेंगे और इसमें हम डिप कर लेंगे। तो ब्रेड को ज़्यादा देर तक अंडे के बैटर में रखने की ज़रूरत नहीं है, बस इसे फटाफट से आप इसे डिप करिएगा और इसे तवे पे आप इसे सेक लीजिएगा। तो इस तरीके से मैंने डिप कर लिया है। तो चलिए अब हम गैस की तरफ चलते हैं। तो मैंने एक गैस पे पैन रख दिया है। तो पैन में हम डालेंगे दो छोटा चम्मच सोयाबीन ऑयल। आप इस नाश्ते को सेकने के लिए बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ सोयाबीन ऑयल लिया है। तो बस स्पैचुला से इस तरीके से हम फैला लेंगे ताकि तेल अच्छे से फैल जाए। और तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा, बैटर में से हमें ब्रेड को निकाल कर इसे हम इस तरीके से डाल देंगे। देखिए, तो इसके ऊपर हम थोड़ा सा बैटर इसके ऊपर हम डाल देंगे ताकि जो प्याज हमने हरी मिर्च ये सब डाला है इसकी एक ऊपर से अच्छे से लेयर लग जाए। और जैसे ही आपको लगेगा नीचे से कि नीचे ये फैल चुका है, तो इसे हम स्पैचुला की सहायता से इसे हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। देखिए ये बिल्कुल ब्रेड में अच्छे से चिपक जाता है। और इसे हम इस तरीके से साइड में कर देते हैं ताकि हम दूसरा ब्रेड का स्लाइस हम डाल सकें। और देखिए इसके ऊपर भी हम थोड़ा सा अंडे का बैटर इस तर, इस तरीके से हम डाल देंगे। देखिए ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है। तो एक बार आप bread ka nashta इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। और नीचे से जैसे ही लाल हो जाएगा इसे हम पलट लेते हैं। तो देखिए कितना प्यारा कलर आ गया है। दूसरा भी हम इसी तरीके से पलट लेते हैं। और गैस का फ्लेम आप मीडियम टू लो करके ही आप इसे दो मिनट के लिए आप इसे उलट पलट करके सेक लीजिएगा। ये दो से ढाई मिनट में काफ़ी अच्छे से सेक जाता है।
और देखिए इसे सेकते हुए दो से ढाई मिनट हो चुका है। तो दो से ढाई मिनट में ये नाश्ता सेक कर तैयार हो जाता है। इससे ज़्यादा समय बिल्कुल नहीं लगता है और इसे सेकने में ज़्यादा तेल भी नहीं लगता है। बहुत ही कम तेल में आप इसे नाश्ते को बना सकते हैं। और देखिए हमारा नाश्ता रेडी हो गया है, तो इसे हम निकाल लेते हैं। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स नाश्ते की। तो बाकी बचे हुए ब्रेड को भी हम इसी तरीके से डाल करके इसे उलट पलट कर सेक लेते हैं। तो इसे हम पलट लेते हैं। देखिए नीचे से काफ़ी अच्छे से लाल हो गया है। ब्रेड और अंडे का तो कई बार आप कई तरीके से नाश्ता बनाए होंगे, लेकिन एक बार आप ब्रेड ऑमलेट सैंडविच ज़रूर बनाइएगा, आपको और आपके बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा ये। और देखिए बाकी बचे हुए भी ब्रेड को अच्छे से हमने सेक लिया है। तो चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं। और ये लीजिए ब्रेड ऑमलेट बनकर तैयार हो गया है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। आप चाहे तो फ्रेंड्स इसी तरीके से खा सकते हैं, इसी तरीके से आप बच्चों को खिला सकते हैं, सर्व कर सकते हैं। ये भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और ये देखिए ब्रेड ऑमलेट काफ़ी अच्छे से सेक गया है, काफ़ी अच्छे से पक गए हैं, काफ़ी सॉफ्ट है। तो इसका टेस्ट और हम बढ़ाने के लिए चलते हैं उसे हम ब्रेड ऑमलेट सैंडविच बनाने। तो मैंने यहाँ एक ब्रेड ऑमलेट का स्लाइस रख दिया है, इसके ऊपर हम एक चम्मच मेयोनीज़ डाल देंगे। तो चारों तरफ अच्छे से हम लगा लेंगे। मेयोनीज़ लगा लेने के बाद आधा छोटा चम्मच इसके ऊपर हम टमाटो केचप लगा लेंगे। टमाटो केचप लगा लेने के बाद इसके ऊपर हम खीरा का स्लाइस रखेंगे। तो मैंने यहाँ गोल गोल खीरा काट कर रखा है, आप चाहे तो लंबा भी काट कर रख सकती हैं। और दो टमाटर के स्लाइस भी हम इस तरीके से रख देंगे। मैंने इसमें प्याज नहीं डाला है, अगर आप प्याज का स्लाइस रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं। और इसके ऊपर वाले ब्रेड के ऊपर भी हम मेयोनीज़ और टमाटो केचप लगा लेंगे और बस इसे हम इस तरीके से कवर कर लेंगे। और ये देखिए ब्रेड ऑमलेट सैंडविच बनकर तैयार हो गया है। तो इसी तरीके से मैंने दोनों बना लिया है। तो चलिए मैं आपको एक कट करके भी दिखाती हूँ कि हमारा ब्रेड ऑमलेट सैंडविच कैसा बना है। तो इसे हम ट्रायंगल शेप में कट करेंगे। देखिए बिल्कुल ये स्मूथली कट जाता है, काफ़ी सॉफ्ट ये ब्रेड ऑमलेट सैंडविच बनकर रेडी होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, देखिए कितना टेस्टी ये रेसिपी है, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। यकीन मानिए एक बार आप इस तरीके से ब्रेड ऑमलेट सैंडविच बनाइएगा, आपको और आपके बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.